आपका वोट आपकी ताकत। वोट जरूर डालें। इलेक्शन से जुड़ी हर खबर Tak App पर। डाउनलोड कीजिए Tak App.
है कि कह रही हैं इशारों में आसमानी हलचल कि हम जल्द कोई खामोश इनकलाब देखेंगे। आ, तो नंदीग्राम में भी नहीं लगने ही नहीं देते थे, रात में उखाड़ देते थे। तो ठीक है, सरकार हमारी है, लेकिन आप ही यादव लैंड कह रहे हैं, तो वो जो उनकी प्रकृति है और जो उनका तरीका है, जो उन्होंने एक बार यहाँ पर Mainpuri में छः महीने में तीन लोकसभा चुनाव करा दिए, मरे नहीं, इस्तीफा दिया तो बाई इलेक्शन हुआ, और बाई इलेक्शन में इतना बूथ कैप्चर हुआ कि उसका भी बाई इलेक्शन हुआ। तो इनको शर्म आनी चाहिए कि लोकतंत्र के काले इतिहास में राय Mainpuri लिखा जाएगा, जिसमें तीन चुनाव छः महीने में पार्लियामेंट के बूथ कैप्चर, हिंसा और हत्या से हुआ है। कि जो ये कह के गए थे कि अब मैं सर्टिफिकेट लेने आऊँगा, उनको छठवें दिन आना पड़ा, फिर उनको सत्रहवें दिन आना पड़ा। तो हम आप जरूर उनसे पूछिएगा कि उस विधानसभा का नाम बताएं कमजोर वाली का, जहां आप दो बार गए। कमजोर सीट पर तीन बार जाया जाता है और मजबूत सीट पर जाया ही नहीं जाता। फिर आपको ये टिकट किसी ने दी नहीं है, आपने पिक एंड चूज की है, तो इतना परेशान क्यों है? घर के छह लोगों से यहाँ क्यों वोट मंगवा रहे हो?
सीट सबसे हॉट सीट बनी हुई है क्योंकि अखिलेश यादव के खिलाफ एकदम आखिरी वक्त पर एसपी सिंह बघेल को बीजेपी ने उतारा। इस वक्त एसपी सिंह बघेल हमारे साथ हैं जो कि मोदी सरकार में मंत्री भी हैं और अखिलेश यादव को टक्कर भी दे रहे हैं। स्वागत है आपका आज तक पर।
नमस्कार, नमस्कार, थैंक यू.
ये बताइए, आप खुश तो दिख रहे हैं, थके भी दिख रहे हैं, क्या है?
नहीं, चुनाव में कन्वेसिंग में होता है। अब हेलीकॉप्टर से तो मैं आया नहीं यहाँ पर उनकी तरह दो बार। मैं तो man to man, people to people, door to door मैंने कन्वेसिंग की है और जहाँ नहीं पहुँच पाए वहाँ धन्यवाद के लिए जाएंगे। आ, बहुत अच्छा वातावरण है, लोगों ने ये चुनाव अपने हाथ में ले लिया है, अब मेरे हाथ से निकल गया है। लोगों ने कहा सब एसपी सिंह बघेल बन गए हैं, क्योंकि वो कहते हैं हम बारूद तो थे, तोप नहीं मिली थी, तो तोप मिल गई है। तो तोप कुछ नहीं होती, लोहा होती है, वो दिशा और दशा तय करती है। तो निशाना बिल्कुल सही लग रहा है और जनता को अपने 50 साल के उत्पीड़न का एक अवसर मिला है। मुझे लगता है वो खो नहीं रहे। मुझे तो एक गांव में एक व्यक्ति ने यह कहा कि अगर आज हम अखिलेश यादव को हरा देंगे तो 20 साल बाद हमारे नाती कहेंगे कि जो सैफई का किला गिरा था तो हमारे बापा बाबा ने भी कुछ ईंटें उखाड़ी थी। और अगर हम ऐसा नहीं कर पाए तो 20 साल बाद भी हमको ये गाली मिलेंगी जब किसी लड़की का दुपट्टा छिनेगा, प्लॉट पे कब्जा होगा या किसी का अपहरण होगा कि 2022 में आपने कमजोरी दिखाई, इसकी वजह से ये हमें वसीयत में आप आतंक भी देके जा रहे हैं। क्या मजेदार बात कही उस व्यक्ति ने।
लेकिन आपको लग रहा, आप आपके कॉन्फिडेंस की इतनी वजह क्या है? मैं जब पूरे रास्ते आ रहा था तो मुझे बीजेपी का झंडा तो दिखा नहीं, सिर्फ सपा के ही झंडे दिखे।
हाँ, वो है ना कि एक शेर है कि कह रही हैं इशारों में आसमानी हलचल कि हम जल्द कोई खामोश इनकलाब देखेंगे। आ, तो नंदीग्राम में भी नहीं लगने ही नहीं देते थे, रात में उखाड़ देते थे। तो ठीक है, सरकार हमारी है, लेकिन आप ही यादव लैंड कह रहे हैं, तो वो जो उनकी प्रकृति है और जो उनका तरीका है, जो उन्होंने एक बार यहाँ पर Mainpuri में छः महीने में तीन लोकसभा चुनाव करा दिए, मरे नहीं, इस्तीफा दिया तो बाई इलेक्शन हुआ, और बाई इलेक्शन में इतना बूथ कैप्चर हुआ कि उसका भी बाई इलेक्शन हुआ। तो इनको शर्म आनी चाहिए कि लोकतंत्र के काले इतिहास में रायबरेली Mainpuri लिखा जाएगा, जिसमें तीन चुनाव छः महीने में पार्लियामेंट के बूथ कैप्चर, हिंसा और हत्या से हुआ है।
लेकिन बघेल साहब, आपको बिल्कुल आखिरी वक्त पर आप उतरे, मतलब किसी को मालूम नहीं चला और आप उतरे। आपको लग रहा है कि आपका चुनाव बहुत बेहतर स्थिति में है, लेकिन जो अगर सामाजिक समीकरण देखें तो बहुत टफ है।
हाँ, एक्चुअली लाभार्थियों ने भी इस चुनाव को जिताने का काम कर रहे हैं। मोदी जी की जो कल्याणकारी योजनाएं उनको और योगी जी का जो लॉ एंड ऑर्डर है, आ, तो ऐसा नहीं है क्राइमलेस तो नहीं हो पाता है सोसाइटी, लेकिन कंपेरेटिव जब तुलना करते हैं यहाँ का अंडे वाला, केले वाला, ठेले वाला, चाउमीन वाला, पिस्ता पाजा, वो मूंगफली वाला, तो वो कहता है कि अब हमारी ठेल पे से मुट्ठी भर के कोई ये कहते हुए कि साले हमारी सरकार है, माफ करना ये शब्द अगर गलत है तो थोड़ा वो कर देना, वो ये कहते हुए कि हम जानते नहीं, हम ये लोहिया मानी के हैं, यूथ ब्रिगेड के हैं, युवजन सभा के हैं, तो नाई से दाढ़ी बनवाते हैं तो पैसे नहीं देते हैं, शाक्य समाज का लोग सब्जी लेके जाता है तो उससे एक लौकी, ऐसी चुरकट हरकतें यहाँ पर समाजवादी पार्टी की सरकार में होती है और बड़ी हिंसाएं भी होती हैं, जैसे किडनैप होता है, प्लॉटों पे कब्जे होते हैं, डकैती पड़ती है, लूट होती है, लड़कियों के कान के कुंडल तक सुरक्षित नहीं रहते हैं, मोटरसाइकिल सुरक्षित नहीं रहती है, मनरेगा के मजदूर से भी आ, पैसे छीन करके लोग शराब पी जाते हैं। तो है ना, जिस जिस दौर में छिन जाएं फकीरों के कांसे, उस दौर के बादशाह से कुछ भूल रही होगी और उसी भूल की वजह से उनकी सरकार गई है।
लेकिन अखिलेश यादव को टक्कर देना आपको लग नहीं रहा है कि पहाड़ को चुनौती देने जैसा है, वो भी मुलायम सिंह के जिसका यादव लैंड कह रहे हैं उस गढ़ में?
आज तक आज तक न्यूज़ सर्वश्रेष्ठ, बहुत जल्दी टॉप के एंकर, चाहे अभिषेक हों, श्वेता सिंह हों, ये Karhal डेढ़ लाख की जीत को कवर करने के लिए नहीं आई हैं, नहीं आए हैं। ये सब उस मंजर को देखने के लिए आए हैं कि यहाँ पर हम लोगों ने उनको कैसे बांध के रखा है और घेर के रखा है और उत्तर प्रदेश में प्रचार नहीं करने जा रहे हैं। ये भी भारतीय जनता पार्टी की जीत है कि जो ये कह के गए थे कि अब मैं सर्टिफिकेट लेने आऊँगा, उनको छठवें दिन आना पड़ा, फिर उनको सत्रहवें दिन आना पड़ा। तो हम, आप जरूर उनसे पूछिएगा कि उस विधानसभा का नाम बताएं कमजोर वाली का, जहां आप दो बार गए। कमजोर सीट पर तीन बार जाया जाता है और मजबूत सीट पर जाया ही नहीं जाता। फिर आपको ये टिकट किसी ने दी नहीं है, आपने पिक एंड चूज की है, तो इतना परेशान क्यों है? घर के छह लोगों से यहाँ क्यों वोट मंगवा रहे हो? तो अभी तो ऐसे ही लग रहा ना जैसे अब दो किलोमीटर दूर हमारी सेनाएं परसों थी। नेताजी को लाना, मनोविज्ञान के बच्चे इसको क्या कहेंगे, राजनीतिक विश्लेषक क्या कहेंगे? स्वास्थ्य ठीक नहीं है, वृद्ध हैं, बाकी बच्चे अपने वृद्ध पिता के, बीमार पिता की लाठी, सहारे की लाठी होते हैं। ये श्रीमान जी अपनी जवानी में इनको अपने पिताजी पिताजी को इनका सहारा बनना पड़ रहा है। और ये वो कप्तान है जिनका पानी का जहाज डूब रहा है और भाग रहे हैं, छटपटा रहे हैं, पूर्व कप्तान को बुला रहे हैं और बड़े कप्तान को, बड़े कप्तान की कप्तानी इन्होंने छीनी थी राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हटा के। आज कैसा लग रहा होगा उनको? उनका स्वास्थ्य ही नेताजी का खराब हुआ है जब उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हटाया गया, क्योंकि सरकारें आती जाती रहती हैं।
लेकिन उन्हीं नेताजी ने तो आपको ही बनाया, कहा तो
उन, उन्हीं नेताजी ने, मैंने उनके साथ वो नहीं किया जो उनके बेटे ने किया, जो औरंगजेब ने शाहजहां के साथ किया था तख्त ताउस से हटा करके, जो अलाउद्दीन खिलजी ने मोहम्मद खिलजी के साथ किया था, या फिरोज तुगलक ने गयासुद्दीन तुगलक के साथ किया था, वो अखिलेश यादव ने अपने पिताजी के साथ कहा। तो मुझे उनको छोड़े हुए उनतीस साल हो गया था, जब उनतीस साल पुलिस छोड़े हुए। आपको ऐसा लगता है कि कल मैं वहाँ था, इस्तीफा दिया, बेटे के सामने लड़ गया। और उनकी पार्टी को छोड़ने के बाद मैं तीन सदन में जा चुका हूँ। आप लोग कमेंट्री में नहीं कहते हैं, मेरे को ही कहना पड़ता है कि मैं उनको छोड़ने के बाद राज्यसभा में गया, उनके बाद टूंडला से सोलह बार हारने वाली सीट को मैंने जीती, यूपी में मिनिस्टर बना, फिर बीच में ही आगरा का एमपी बना और मिनिस्टर बना। ये इस पर भी बच्चे पीएचडी करेंगे कि मैंने शपथ ली थी 19 मार्च को योगी जी के साथ, और 19 मार्च 22 में जब 5-7 दिन बाकी रह जाएंगे तो मैं तीन शपथ ले लूंगा, टूंडला से एमएलए मिनिस्टर, फिर आगरा का दो ही साल बाद आगरा का एमपी और मिनिस्टर, और अभी मेरे ढाई साल बाकी हैं, फिर करहल से एमएलए बनूंगा, बाकी तो पार्टी जो चाहे।
आप जीतेंगे आप कह रहे हैं, लेकिन ये बताइए कि इसको इतना प्रेस्टीज का इशू क्यों बना लिया? अखिलेश यादव ने भी बनाया, हम उनको लेकर के आए, आपको भी पार्टी ने बना लिया, खुद अमित शाह ने कह दिया कि ये सीट जीत गए, समझ जाओ तीन सौ जीत गए।
देखिए, मैं, मैं, मैंने पुलिस में एक बार एक कट्टे को पकड़ा, रामलाल नाम के आदमी का, उससे पूछा तुम बनाते हो? नहीं, हम श्यामलाल से लाए। मैंने श्यामलाल को पकड़ा, श्यामलाल से पूछा किसको? दिनेश के पास। दिनेश से जब पूछा भाई कट्टा कहाँ से आया, तो उसने कहा रफीकुद्दीन ने। रफीकुद्दीन क्या मेरे को फैक्ट्री मिल गई। तो जब मैंने उस फैक्ट्री को बंद किया तो उस इलाके से कट्टे बनने बंद हो गए। तो जब राष्ट्रीय समाजवादी पार्टी अगर असामाजिक तत्वों को प्रश्रय देती है तो उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष ही लड़ रहे हैं, उन्हीं वही तो पीठ पे हाथ रखते हैं, तब गुंडागर्दी होती है। कल देखा ना आपने एक आतंकवादी के परिवार का जिसको फांसी हुई है, उनके साथ फोटो खिंचाते हैं। तो अपराध की जननी की ही यहाँ पर नसबंदी हो रही है ना, इसलिए भविष्य में गुंडागर्दी इस इलाके से समाप्त हो जाएगी, ये अमित शाह जी का कहना था।
लेकिन इस बार बदले बदले से अखिलेश हैं, बदली बदली सी पार्टी है, नई हवा है, नई सपा है, ये चीजें हैं ना। अखिलेश यादव का भी आप देखें तो
नई हवा है, नई सपा है और नई सपा सफा है। ऐसा ही बारह में इन्होंने कुछ एडवाइजर होते हैं, उनने कहा आजम खान एक टिकट मांग रहे हैं डीपी यादव की, मना कर दो। उसके मना करने से तुम्हारी क्लीन छवि होके आएगी। और लोगों ने कहा ये पुरानी सपा वाला नहीं है जो फाइनल रिपोर्ट चार्जशीट और बंदूक के लाइसेंस तक सीमित रहती है, ये global warming, water harvesting, ozone layer, green gases पे बात करने वाला एनवायरनमेंट इंजीनियर है। लोग झांसे में आ गए, लेकिन पूत के पांव पालने में ही दिख गए। जिस दिन ओथ ली थी उसी दिन मंच की क्या हालत की थी, और जो संस्कार हैं वही तो वो करेंगे। तो तब, तब भी भ्रम में रहे लोग बाग। एक टैबलेट और लैपटॉप, दूसरा ये जो है बीएसपी का उस समय अच्छा परफॉर्मेंस नहीं, भाजपा का कमजोर होना, चौदह में मोदी जी का अवतरित होना इस उत्तर प्रदेश में, तिहत्तर एमपी जीतना, तो हम लोग भी कॉन्फिडेंस में आए। तो ये नई वाली वैसी ही है, ये मूल आदमी अपनी आदतों में सुधार कर सकता है, मूल प्रवृत्ति में सुधार कभी नहीं हो सकता है। Once a criminal always criminal, once a corrupt always corrupt. आप सिगरेट पीते हैं छोड़ सकते हैं, शराब पीते हैं छोड़ सकते हैं, लेकिन मूल प्रवृत्ति में अगर आप बेईमान हैं, आप जो है क्रिमिनल हैं, वो नहीं छूटती है, वो नहीं छूट सकती।
नहीं, लेकिन अखिलेश यादव का ये जो चुनाव है इसमें देखिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उनके साथ जयंत गए, पूर्वांचल में उनके साथ स्वामी प्रसाद मौर्य गए, ओम प्रकाश राजभर गए, तो एक माहौल आपको नहीं बनता हुआ दिख रहा है कि जो बीजेपी का था वो अब अखिलेश
चाचा चाणक्य ने बहुत साल पहले कहा था कि दुश्मन के दुश्मन हमारे दोस्त के सिद्धांत पर दुरभिसंधियां हुआ करेंगी। ये ऐसी दुरभिसंधि, राजभर जी का एक भी वोट नहीं है Karhal में, लाई क्यों नहीं उनको? संजय निषाद जी को क्यों नहीं लाए?
नहीं साथ तो आपके पास, आपके साथ
नहीं नहीं सॉरी, मैं संजय निषाद नहीं, वो, वो स्वामी प्रसाद स्वामी प्रसाद मौर्य नहीं, उनके पास भी एक निषाद नेता है।
स्वामी प्रसाद मौर्य
फिर वो महान दल वाले यहाँ क्यों नहीं आए? इसका मतलब उनका यहाँ कुछ है नहीं है। तो मेरा तो 403 सीटों पर है, और मेरे पर हुए हमले से, मेरी इस टिकट से भारत, भारतीय जनता पार्टी ने इतना
हमले से सहानुभूति बढ़ी क्या?
नहीं, हमले से सहानुभूति नहीं बढ़े, इनकी थू-थू ये हुई है कि जब डेढ़ लाख से जीत रहे हो तो हमला क्यों कर रहे हो, डेढ़ लाख से जीत रहे हो तो बार बार यहाँ क्यों आ रहे हो, डेढ़ लाख से जीत रहे हो घर के सात लोग यहाँ पैर छूते हुए क्यों घूम रहे हैं? और दो बार आया जाता है क्या कभी? क्या मुलायम सिंह जी Jaswantnagar में दो बार एज ए इतने बड़े नेता होने के बाद आते थे कभी? नॉमिनेशन करते थे और, और सर्टिफिकेट लेने आते थे। आखिर क्या बात थी छह, छह मार्च को आना पड़ा और सत्रह मार्च को आना पड़ा और आपको यहाँ आना पड़ा, ये क्या कारण है?
नहीं, हम तो घूमते हैं, लेकिन आखिर
नहीं, आप हर जगह नहीं जा घूमते हैं। मैं, मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि पार्टी ने मुझे यहाँ लड़ाया, जनता ने इतना अच्छा इलेक्शन कर दिया कि हिंदुस्तान और विश्व की कोई ऐसी चैनल नहीं है जो ये मंजर देखने के लिए नहीं आई हो कि आखिर अखिलेश हार, हार रहे हैं। और आप ही एक बार कहोगे अपने बयान में, जैसे ही वो हारेंगे, कि आज तक ने पहली बार तभी कह दिया था कि, कि ये हाँ, तब आप ये जरूर कहने, उसके पहले वाला आप दिखाओगे कि हमने पहले ही कह दिया था कि ये इलेक्शन फंस गया है अखिलेश यादव।
मैं दस मैं दस तारीख को मैं दस तारीख को देखूंगा, उस दिन भी आपसे नहीं, लेकिन अब एक सवाल ये है ना कि ये ऐसी सीट है जो 89 से लेके आज तक अगर 2002 छोड़ दें तो समाजवादियों के अलावा किसी ने जीता ही नहीं है, तो कैसे आपके पाले में आ रही है, इसका क्या है? क्यों पचास फीसदी सीट वोटर उनके साथ दिखाई देते हैं, अड़तीस और चार।
ऐसे पाले में आ रही है जैसे जैसे बदायूं हमारे पाले में आ गई, जैसे कन्नौज हमारे पाले में आ गई, जैसे संभल हमारे पाले में आ गई थी, और जैसे कन्नौज हमारे पाले में आई, फिरोजाबाद हमारे पाले में आई। इसके पहले आप लोगों ने हमेशा इनको गढ़ ही कहा। अब जब जब चुनाव होंगे 24 में, आप ये नहीं कह पाएंगे कन्नौज यादव लैंड है, फिरोजाबाद यादव लैंड है और बदायूं यादव लैंड है। तो ये इस, इस, इस प्रकार से आपको अगले उदाहरण में Karhal को भी कहना पड़ेगा।
जीत कैसी होगी आप अगर दावा कर रहे हैं?
हंड्रेड परसेंट जनता ने चुनाव ले लिया ना। अब आप सोच लो कि सात बजे से मतदान हो रहा है और आप लोगों को मैं पंद्रहवीं अच्छी प्रतिष्ठित चैनल से बात कर रहा हूं, तो इसका मतलब है कि हम जीत के प्रति आश्वस्त हैं और जनता ने चुनाव अपने हाथ में ले लिया है। ये पहला चुनाव है, एक, एक, एक गुप्त क्रांति, एक साइलेंट रिवोल्यूशन, एक खामोश इनकलाब टाइप का हो रहा है, क्योंकि लोग इतने डरे हुए हैं इन लोगों से। आप देख रहे हैं ना, आपने कहा भाजपा का झंडा नहीं मिला, तो
वही कह रहा हूं, मुझे सपा के झंडे दिखे, आप भाजपा के झंडा दिखाई नहीं, तो मुझे लगा कि
ऐसा ही राज बब्बर के बस्ते नहीं लगे थे और डिम्पल यादव हार के आई थी। और झंडे देखे जाते तो एक घर में पंद्रह पंद्रह उनके लगे थे। ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, 2009 के बाई इलेक्शन की बात है ना। कांग्रेस की हैसियत थी और उसके तीन महीने पहले कांग्रेस के एक बघेल को पाँच हजार वोट मिले थे और राज बब्बर को तीन हजार वोट मिले। जब जनता हो हो, हो करती है ना, तो अच्छे अच्छे के लिए रायबरेली से इंदिरा गांधी साइलेंट वेव भी है, साइलेंट वेव भी है।
साइलेंट वेव है आप,
और हमारे साथ अगर गांव में आप इलेक्शन में मीटिंग देते तो बहादुर लोगों ने बहुत सभाएं अच्छी की है। योगी जी की जो सभा हुई है परसों, ये one of the best rally हुई है अभी पिछले दस दिनों में, ऐसा पत्रकारों ने भी कहा, उनके सुरक्षा के लोगों ने भी कहा। जो Karhal में इतनी अच्छी हो सकती है तो अभी वो बाकी जगह क्या हल करेंगे हम लोग।
तो आप जीत रहे हैं।
हंड्रेड परसेंट।
बहुत धन्यवाद। हमारे साथ थे एसपी सिंह बघेल और इनका दावा है और इनका विश्वास है कि इस बार वो जायंट किलर बनेंगे, यानी कि वो बड़ी जीत हासिल करेंगे। अब तमाम नजरें 10 मार्च पर टिकी होंगी कि आखिर इस हॉट सीट का होता क्या है। नीरज कुमार के साथ कुमार अभिषेक।